ऋतुराज, ऋतुराज क्या कहेंगे आप? आपने सुन लिया, पहले तो राजेश बादल के आरोप का ही जवाब दे दीजिए, क्योंकि वन साइडेड कोई आरोप जाए यह भी ठीक नहीं है। वो कह रहे हैं कि आप वहीं जाते हैं जहां Congress का वोट काट सकते हैं।
आम आदमी पार्टी देश की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली पार्टी है और हम गुजरात की जनता का धन्यवाद करते हैं कि गुजरात की जनता ने आज आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी बनाने के लिए जा रही है और 10 साल के अंदर में ऐसा ग्रोथ रेट इतनी तेजी से बढ़ने वाली पार्टी हिंदुस्तान में कोई नहीं है, जिसका दो-दो राज्यों में सरकार है। चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जीते, दिल्ली का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जीते, आज गुजरात के अंदर में आप खुद बता रहे हैं कि 15% के आसपास वोट बैंक आम आदमी पार्टी को मिल रहा है, वोट मिल रहा है और इतने बड़े राज्य के अंदर में पहली बार पार्टी लड़ रही है और उसे जो कुछ भी मिल रहा है वो जनता का प्रसाद है, आशीर्वाद है। और हाँ, आम आदमी पार्टी को एक ऑल्टरनेट पार्टी के रूप में जो स्वीकार्यता गुजरात ने दिया है और आम आदमी पार्टी का जो केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस है उसकी जो एक्सेप्टेबिलिटी है पूरे गुजरात के अंदर में वो साफ दिख रहा है और आने वाले समय में और अच्छा करेंगे। और जाहिर सी बात है केजरीवाल जी की गवर्नेंस के मॉडल की स्वीकार्यता जो देश भर में है उसी का एक परिणाम आप गुजरात में भी देख रहे हैं, जो 15% के आसपास वोट मिल रहा है और बहुत सारी सीटें भी जीत रहे हैं।
ओके, नहीं बहुत सारे नहीं है, छह सात ही हैं।
और आम आदमी पार्टी।
<laughs> विनोद जी, ये जो नेशनल पार्टी बनने की बात है, आठ नौ नेशनल पार्टी है ना, शायद नौ है शायद देश में।
देखिए देखिए नेशनल पार्टी सेलिब्रेट तो करेंगे, जाहिर है। छोटे कार्यकाल में उन्होंने अपने आप को नेशनल पार्टी बनवा बनवा लिया। देखिए, आम आदमी पार्टी की जो स्ट्रेटजी ऑब्जेक्टिवली स्पीकिंग वो ये है कि ये छोटी स्टेट्स में घुसते हैं जहाँ पर ये अपना तंत्र बिछा सके। देखिए, ये पार्टी पली है दिल्ली में, which is the city state, और इनका जो टेम्पलेट है वो रेप्लिकेबल है छोटी स्टेट्स में आज के दिन ज़्यादा। गुजरात एक अपवाद है उसमें, जिसमें वहाँ वो गए, लेकिन ज़्यादातर जब वो उत्तराखंड गए या गोवा गए तो उन्होंने यही टेम्पलेट लागू करने की कोशिश की। हम कामयाब नहीं हुए, वो बात अलग है। किसी भी उभरते हुए चैलेंज को डिसमिस आप नहीं कर सकते, कम से कम Congress को तो नहीं करना चाहिए। ये बात भी सच है कि पिछले चुनाव में एनसीपी ने अपने कैंडिडेट खड़े किए थे तो उसने भी वोट काटे थे। अगर एनसीपी अपने कैंडिडेट नहीं खड़े करती तो Congress को शायद जो 77 वोट सीट्स मिली थी उससे शायद ज़्यादा मिल जाती। तो मैं समझता हूँ कि ये बेमतलब बहस है। हर पॉलिटिकल पार्टी अपनी ज़मीन बढ़ाना चाहती है और उसको अधिकार है लोकतंत्र में कि वो कहीं भी जाकर अपना प्रचार करे। एक चीज़ पे जहाँ मुझे गुरेज है आम आदमी पार्टी से कि आम आदमी पार्टी अगर भारतीय जनता पार्टी का ऑल्टरनेटिव बनकर उभरना चाहती है उसका दूरगामी प्लान तो यही है। तो फिर आम आदमी पार्टी किस तरह से जुदा है भारतीय जनता पार्टी से, ये मैं पूछना चाहता हूं। ये बात सच है कि आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता उस तरह की बयानबाजी नहीं करते हैं जिस तरह की बयानबाजी भारतीय जनता पार्टी के नेता करते हैं फॉर पोलराइजेशन। मिसाल के तौर पर 2002 के दंगों का हवाला देकर ये कहना कि हमने किसी को सबक सिखा दिया, ये अरविंद केजरीवाल कभी नहीं बोलेगा। लेकिन उसकी चुप्पी में भी हामी है कभी-कभी। Acquiescence, you know, silence can be acquiescence, अंग्रेजी में एक कहावत है। और उनकी जो चुप्पियां हैं वो बड़ी विचलित करती हैं कुछ लोगों को, खासकर उन लोगों को, मुझ जैसे लोगों को, और मैं जाहिर है और भी बहुत से लोग हैं, बादल उनमें से एक होंगे, ज़रूर होंगे। आ, मैं ये मानता हूँ कि उनकी जो चुप्पी है हमें बहुत खलती है और वो कुछ मुद्दों पर बोलते नहीं हैं। मिसाल के तौर पे मैं बहुत विनम्रता से आम आदमी पार्टी के स्पोक्समैन से पूछना चाहूँगा कि आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड पे क्या पोजीशन है आपकी पार्टी की? आपकी पार्टी की पोजीशन थर्ड, ये जो ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं उस पे क्या पोजीशन है? आपकी पार्टी की कन्वर्शन लॉस पे क्या पोजीशन है? आपकी पार्टी की लव जिहाद पे क्या पोजीशन है? आपकी पार्टी की क्या पोजीशन है?
बिल्किस बानो पर।
बिल्किस बानो पे क्या पोजीशन है? इन इन चीज़ों पे चुप्पी, इतना बड़ा मसला। देखिए, हो सकता है कि अरविंद केजरीवाल ने जब तंज कसा था एक सर्जिकल स्ट्राइक पर, तो उसके चलते उनको राजनीतिक नुकसान हुआ और अरविंद केजरीवाल कुछ सधी हुई बात करना चाहते हैं, लैंड माइंस में नहीं घुसना चाहते, वो भी मैं समझता हूं। लेकिन मैं इस बात से कभी इनकार नहीं कर सकता और मैं इसमें कन्विंस्ड हूं कि हर पॉलिटिकल पार्टी कलिष्ठ से कलिष्ठ मुद्दे पर एक अपनी पॉलिसी फॉर्मुलेशन दे सकती है जो कि सधी हुई हो और उसको राजनीतिक नुकसान ना पहुंचाए।
पर सारी पार्टियां नहीं देती हैं विनोद जी, क्या यह सच नहीं है?
यह बात देखिए, मैं ये नई पार्टी है भाई, बीजेपी भी तो कैसे बड़ी बड़ी हुई। I we are a party with a difference, today they are a party with indifference on many key issues, specially indifference towards a vast section of the people. एक अकलियत है जो कि सेकंड लार्जेस्ट मेजॉरिटी है, it is indifferent towards them. ये कहेंगे कि हमने सबको आ, वो दिया, क्या कहते हैं, हम सबका साथ सबका विकास करना चाहते हैं और सबका विश्वास जीतना चाहते हैं, लेकिन जब नुमाइंदे देने की बात होती है इलेक्शन में तो भारतीय जनता पार्टी की जो पोजीशन है which can be interpreted to mean कि आप बाहर बैठो, हम आपके लिए विकास करेंगे, मुस्लिम भाई बाहर बैठे हम विकास उनके लिए करेंगे। क्या ये पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी है? क्या ये रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है? इन इन गंभीर मुद्दों पे मैं समझता हूं एक व्यापक बहस की जरूरत है और वो बहस हम उस आदमी का नाम नहीं ले रहे, लेकिन वो 3500 किलोमीटर चल रहा है और उस बहस को वो प्रज्वलित कर रहा है और एक ना एक दिन इस देश को उसकी बातों पे तवज्जो देने की ज़रूरत महसूस होगी, क्योंकि अगर आपके देश के भीतर इतना बड़ा सम-, समुदाय जो है नाखुश है, मैं बड़ा सॉफ्ट वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, नाखुश है, तो क्या उसके चलते आप अपने देश की सिक्योरिटी मजबूत कर लेंगे? जब तक आपके देश का इंसान सिटीजन एकजुट नहीं है, एक दूसरे वो एक समरसता नहीं है उसमें, आप अपनी देश की national security, national defence, economic security को इंश्योर नहीं कर सकते। ये इसमें कोई आपको पीएचडी नहीं चाहिए, इट्स नॉट रॉकेट साइंस, ये सीधी और साफ सी बात है। और अगर आप 18 करोड़ पीपल जो ह्यूमन रिसोर्स है आपका, वो पार्टली यूटिलाइज्ड है अगर आपका, तो ये देश आगे कैसे बढ़ेगा? क्या उस समुदाय में जवान लोग नहीं हैं? हम अपनी यंग डेमोग्राफी पे गर्व करते हैं और सही करते हैं। देखिए, मैं ये कहता हूं कि आज के दिन जिस स्थिति में माननीय प्रधानमंत्री हैं, वो इस विकार का इलाज ढूंढ सकते हैं, क्योंकि लोग उनकी बात सुनते हैं और उस समाज के लोग उनकी बात सुनते हैं। जो समाज अगर अपनी गुडविल का इस्तेमाल करे तो हमारी देश की अकलियतों को बेस्ट सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकता है। The best insurance for security is the goodwill of the majority. Best insurance for security of the minority is the goodwill of the majority. मैं ये इल्तिजा करना चाहता हूँ। मैं इसमें, अ, मैं किसी एक पार्टी के खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ। आप ये समझिए कि मैं अपने देश के हित में बोल रहा हूँ। ये मेरा राष्ट्रवाद मुझे समझाता है।
ओके, ऑल राइट। नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.